हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपकी जो पशु हैं उनका Dudh kam hona या दूध सूख जाना या अचानक दूध की मात्रा कम हो जाना के लिए आपको कौन से लिक्विड कैल्शियम का उपयोग करना चाहिए। आज मैं वह लिक्विड कैल्शियम बताऊंगा। उस लिक्विड कैल्शियम का प्रयोग यदि आप अपने पशु में करवाएंगे ज़रूर आपके पशु में बेस्ट रिजल्ट मिलेगा, जो हमने कई जो डेयरी फार्मर हैं या पशुपालक हैं उनको दिला करके देखा है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट पशु में पाया है। यदि आपके पशु में भी जो मैं बता रहा हूँ इस तरह की यदि दिक्कत यदि पशु में देखने को मिले तो वह लिक्विड कैल्शियम ला करके आप अपने पशुओं को पिला दें। कौन से पशुओं को, चाहे गाय भैंस हो, भेड़ बकरी या अदर पशुओं को देने से क्या फ़ायदा होगा। साथ में दूध बढ़ाने के साथ साथ आप अपने पशुओं में किस तरह की यदि दिक्कत है तो भी आप उस कैल्शियम का प्रयोग पशुओं में कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा बेनिफिट पशुओं में देखने को मिलेगा। वीडियो ज़रूर लंबी होगी लेकिन स्किप करके मत देखना, पूरा देखना। चैनल पर नए आए हैं, पहली बार जुड़े तो पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि चैनल पर सही सटीक जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। जिस तरह से गाय भैंस का Dudh kam hona, यानी कई बार अचानक जो गाय भैंस हैं उनमें दूध की मात्रा कम हो जाती है या उनका दूध सूख जाता है, तो उस तरह के केस में भी आप उस लिक्विड कैल्शियम का उपयोग कर सकते हैं। या यदि ब्याने के बाद में पशु में दूध की मात्रा डाउन हो गई या दूध की मात्रा बढ़ नहीं पा रही है, यानी आप अपने पशु में दूध की मात्रा बढ़ाने के लिए आप यदि प्रयोग करना चाहते हैं तो भी आप उस लिक्विड कैल्शियम का उपयोग पशु में करवा सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। वैसे ब्याने के बाद में आप अपने पशु में दूध बढ़ाने के लिए क्या देना चाहिए, जो मेरे चैनल पर वीडियो बनी हुई है उनके साथ यदि आप ये लिक्विड कैल्शियम उपयोग करेंगे तो सबसे ज़्यादा बेनिफिट आपके पशु में देखने को मिल सकता है। इसी तरह से ये लिक्विड कैल्शियम पशु में क्या काम करता है, दे पशु में दूध की मात्रा कम हो गई, दूध अचानक कम हो गया, दूध की पशु में दूध से संबंधित कई रोग हो गए तो भी प्रयोग कर सकते हैं। साथ में पशुओं में कमजोरी आ गई, यानी जो पशु कमज़ोर है, कमजोरी आ गई है, जिसकी वजह से जो दूध देने वाले पशु हैं वह बैठ गए हैं, खड़े नहीं हो पाते हैं। कई बार कमजोरी की वजह से यदि पशु बैठ जाता है, खड़ा नहीं हो पाता है, तो उस तरह के केस में भी आप प्रयोग कर सकते हैं। यदि ब्याने से पहले यदि पशु बैठ जाए तो भी आप प्रयोग कर सकते हैं। यदि ब्याने के बाद में यदि पशु बैठ जाए, दूध देने वाला पशु है, तो भी आप वहाँ पर इस तरह के लिक्विड कैल्शियम का उपयोग पशु में कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा बेनिफिट पशु में देखने को मिलता है। इसी तरह से यदि पशु बीच में बच्चा गिरा देती है, कई बार देखा होगा कि पशु में अबॉर्शन हो जाता है, कोई भी कारण हो सकता है अबॉर्शन होने में, किसी तरह की मिनरल्स विटामिन डिफिशिएंसी या हार्मोनल का उतार चढ़ाव की वजह से भी पशु में जो अबॉर्शन हो जाता है। तो जब पशु में अबॉर्शन हो जाता है तो उन पशुओं में वापस दूध की मात्रा लाने के लिए, यानी वापस दूध की मात्रा बढ़ाने के लिए भी आप उस तरह के लिक्विड कैल्शियम का उपयोग कर सकते हैं। वहाँ पर भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। और जो मैं ये कैल्शियम बता रहा हूँ वह कैल्शियम पशु में दूध उतारने में, यदि पशु दूध प्रॉपर नहीं दे रहा है, दूध चुरा रहा है, वहाँ पर भी आपको पशु में हेल्प मिलेगी। साथ में पशुओं में किसी भी तरह की यदि नर्वाइकल डिजीज़ हो गई है, जिसमें पशु नर्वाइकल डिजीज़ में जैसे डाउनर्स काउ सिंड्रोम है, पैरालिसिस है, या अदर कोई मेटाबॉलिक डिजीज़ हो गई है, जिस तरह से मिल्क फ्यूर है, ब्याने के बाद में पशु में मिल्क फ्यूर हो जाता है, तो उन पशुओं को यदि आप ब्याते ही तुरंत स्टार्ट कर देंगे तो पशु में मिल्क फीवर भी देखने को नहीं मिलेगा। कीटोसिस है, और साथ में कई बार पशु में जिस प्रकार से पाइका रोग है, जिनमें पशु क्या करता है कि मिट्टी है, प्लास्टिक है, चमड़ा खा जाता है या खाना कम खा रहा है, तो उस तरह के केस में भी आप उस तरह के लिक्विड कैल्शियम का उपयोग कर सकते हैं, ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलता है। वह कैल्शियम आप अपनी चाहे गाय भैंस हो या भेड़ बकरी हो, उनमें भी आप प्रयोग कर सकते हैं। या मेल कैटेगरी में पशु में यदि आप वजन बढ़ाना चाहते हैं, उसकी ग्रोथ देखना चाहते हैं, या किसी तरह की कैल्शियम डिफिशियंसी न हो, तो भी आप उनका प्रयोग कर सकते हैं। साथ में जो पशु लंगड़ा करके चलते हैं, लंगड़ा करके चलते हैं, लेमनेस की शिकायत है या अदर कोई शिकायत पशु में देखने को मिल रही है, तो भी आप उस तरह के लिक्विड कैल्शियम का उपयोग पशुओं में कर सकते हैं। साथ में उस तरह के कैल्शियम का उपयोग पशुओं में अडर लेवटी का विकास, यदि जिन पशुओं की अडर का विकास नहीं हो रही है, छोटी अडर गादी या थन, तो वहाँ पर भी आप उस लिक्विड कैल्शियम का उपयोग कर सकते हैं। देखो मैं कौन से लिक्विड कैल्शियम की बात कर रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ जो एक केरस का आता है केलपॉन्ड, जो आपको दिख रहा है केलपॉन्ड गोल्ड चिलेटेड आता है केलपॉन्ड, जो आपको दिख भी रहा होगा, ये केलपॉन्ड गोल्ड आता है, बहुत अच्छा कैल्शियम है, पाँच लीटर में भी उपलब्ध है, बड़ी बाल्टी में भी बीस लीटर में भी उपलब्ध होता है। हालांकि मैं इस कंपनी का कोई भी ऐड नहीं कर रहा हूँ, ये अच्छा कैल्शियम है। यदि आप अपने पशुओं को यदि पिलाएंगे तो ज़रूर रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। यदि आप अदर कैल्शियम दे रहे हैं तो उनके साथ यदि आप एक बार ये कैल्शियम भी दे करके देखें अलग से, आपको अलग ही रिजल्ट मिलेगा। जिस तरह से पाँच लीटर की जो ये केन है, इसी तरह से अदर है। हालांकि इतना महंगा भी नहीं आता, जिस तरह से इसकी एम आर पी आती है पाँच लीटर की एक हज़ार बानवे रुपये, जो आपको मेडिकल पर भी कहीं पर भी कितनी भी छूट के अनुसार आपको मिल जाएगी। तो ये क्या करता है, इसके अंदर क्या आता है, इसके अंदर कैल्शियम है, फास्फोरस है, विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं, हर्बल कुछ इस तरह के मिले हुए हैं जो कि पशुओं में दूध की मात्रा को बढ़ाने के साथ साथ पशुओं में एनर्जी को बूस्ट करने का भी ये काम करती है। और साथ में कुछ इस तरह के एलिमेंट्स या कार्बोहाइड्रेट मिले हुए हैं जो कि पशु को एनर्जी प्रदान करते हैं, जिनकी वजह से पशुओं की कमजोरी दूर करके पशु में दूध की मात्रा वापस लाने में ये सहायक होता है।
अब इसको देना क्या है? केलपोंड गोल्ड को आप अपने पशुओं को जो गाय भैंस हैं उनमें पर डे के हिसाब से 100 एम एल सौ एम एल पर डे लगातार आप उस पशु को दे सकते हैं। एक महीना, दो महीना कंटिन्यूटी आप अपने पशु को दें, या जो ज़्यादा दूध देने वाली जो गाय भैंस होती है उन्हें आप लगातार भी दे सकते हैं, क्योंकि उनसे यदि आप प्रतिदिन दूध लेते हैं तो कैल्शियम तो शरीर से बाहर निकलता ही है, तो उसकी पूर्ति भी पशुओं के शरीर में होती रहेगी। इसी तरह से यदि भेड़ बकरियों में भी आप इस तरह का कैल्शियम का उपयोग कर सकते हैं। भेड़ बकरियों में भी दूध की मात्रा बढ़ाने या अदर कोई किसी तरह की मेटाबॉलिक डिजीज़ या अदर कोई दिक्कत भेड़ बकरियों में ना देखने को मिले तो भी आप इस तरह के कैल्शियम का उपयोग कर सकते हैं। उसमें आप 15 एम एल से लेकर के 20 एम एल पर डे के हिसाब से आप अपनी भेड़ बकरियों में दे सकते हैं। या जैसे बकरे हैं या काफ है, उनकी वज़न बढ़ाने में या उनकी ग्रोथ करने में, यानी उसकी हाइट या ग्रोथ करने के लिए भी आप इस तरह के कैल्शियम का उपयोग कर सकते हैं। देखो, कोई भी अच्छे ब्रांड आएगा जिसका रिजल्ट अच्छा मिलेगा वह आपको इस चैनल पर ज़रूर वीडियो मिलेगी, जो इस कैल्शियम का जो हमने कई बार फील्ड में उपयोग करा है और इसका पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला है। तो पॉजिटिव यदि आप 10 गायों में यदि इस तरह के कैल्शियम का उपयोग करते हैं, यदि आपको 80 परसेंट यानी 8 गायों पर या भैंस पर यदि अच्छा रिजल्ट मिल रहा है, तब ये देखना चाहिए कि वह कैल्शियम बहुत ही अच्छा है। 70 परसेंट में मिले वह भी बहुत अच्छा है, क्योंकि 10 से 20 परसेंट कुछ इस तरह की गायें होती हैं उसकी बॉडी पर निर्भर रहता है कि कौन सी दवा उस पर निर्भर करेगी या नहीं करेगी या कौन सी सूट करती है, उसी पर उनके अनुसार रिजल्ट मिलता है। लेकिन इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। इसी के साथ आपको अदर कैल्शियम हो, चाहे पाउडर हो या कोई लिक्विड हो, उनके बारे में भी इस चैनल पर सही सटीक जानकारी के साथ वीडियो दी जाएगी। तो ये आपको कहीं पर भी मिल रहा है तो आप मेडिकल स्टोर या मेडिकल एजेंसी पर जाएं और वहां से आप खरीद करके अपने पशुओं को ज़रूर पिलाएं। इसी तरह से यदि कोई भी ब्रांड आएगा उसके बारे में अच्छा रिजल्ट मिलेगा, उसके बारे में आपको इस चैनल पर ऐसे ही वीडियो मिल जाएगी। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक हैं या वेटरनरी। रही बात इस कैल्शियम को आप चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट हो, नॉन हो, सभी तरह के पशु में प्रयोग कर सकते हैं, अच्छा रिजल्ट देता है। कई बार पशु हीट में नहीं आता, इनफर्टिलिटी की शिकायत रहती है, अदर कोई दिक्कत है तो उनको भी ये कंट्रोल करता है। तो ये वीडियो जितना हो सकता है शेयर करें, इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।